दोस्तों ओम नमेशिवाय, श्वागत थे आप लोगों का हमारे सी योटोब चैनल सीवा अश्टलोजी में नौरातरी की हारदिक सुपकामनाएं हे अंबेरानी जो हमारी वीडियो को देख रहे हैं उनके घर में शदैब अपना इस्थान बनाए रखना उनकी जोली शदैब खुशियों शिबर देना जै माता दी दोस्तों 2024 में इश्वार मादुरगा चैतर नौरातरी पे घोड़े पर सवार होकर आ रही हैं यानि जब माता रानी घोड़े पर सवार होकर आती हैं तो इसे सुब नहीं माना जाता जो तेस सास्त्र के अनुसार दे भी जब घोड़े पर सवार होकर आती हैं तो समाज और राजनीत में बड़ी उतल पुतल होती है मानिताओं के अनुसार अगर चैतर नौरातरी पर यदि माता दुरगा घोड़े पर नहीं बलकि हाथी पर सवार होकर आती हैं तो मानता है कि माता दुर्गा का हाथी पर सवार हो कराना बहुत ही शुब और कल्यान कारी माना जाता है, जीवन सुखमे हो जाता है, भक्ती का भरपूर लाब भक्त जनों को मिलता है, दिल में सुकून मिलता है, माता वैशनों भरपूर आशिरवाद देती हैं, दोस्तों पूरे नव दिनों तक चलेगी यानि नव दिनों तक नव दिनों तक पर्वे मनाया जाएगा ना एक भी दिन कम ना एक भी दिन जादा पूरे नव दिनों तक चलेगी माता वैशनों की मा शेरो वाली की विशेश रोप से पोजार आधना की जाएगी चेत्र नव रातरी का प आप तो हो जाएगी आपको बता दे कि 9 अप्रेल को घट इस्थापना का शुब महुर्त शुबए 6 बच कर 3 मिनट से शुबए 10 बच कर 14 मिनट तक रहेगा दोस्तों चलिए अब बात करते हैं अब जान लेते हैं नौरात्री में कौन कौन से सब्जिया नहीं खाना चाहिए औ कौन सा फल खाने से बरत तूट जाता है आईए जानते हैं नौरात्री में क्या खाएं और क्या ना खाएं और क्या पीना चाहिए कौन सा फल खाना विशेष और शुबकारी माना जाता है आज हम आपको विस्तार से बताएंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले कमेंट बाक् तो हो रासे के अंसार किया गया कार बहुत शुब माना जाता है मैया बैशनों रानी बहुत प्रसंद होती हैं कमेंट में लिखें माता रानी आपका स्वागत है हमारे घर में जै माता रानी एक लाइक जरूर करें बैशनों रानी के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों शास्त्रों के अंसार बताए गए ब्रत चाहे किश्वी प्रकार के क्यों न हो उनसे जुड़े पालनों का नियम करना अतियावश्यक माना जाता है क्योंकि जो मन के मुताबिक किया जाए वह शंघर्ष नहीं कहलाता कहा जाता कि मनोकामना को पूरण करने के लिए थोड़ा सा संघर्ष यानि की तपश्या तो करने ही पड़ती है इसलिए ऐशी मानता है कि ब्रत को पूरण बिद्विधान से किया जाना चाहिए तब आपको ब्रत का पूरण लाब प्रात होता है अति उत्तम और शिग्र दायक बरदान प्रात होता है आपके सबी मनोकामना शिग्री मया रानी पूरण करती है ऐशे बिक्ति को मरने के बाद माता रानी के चणों में इस्थान मिलता है वैशदेव ही मा की सेवा करता है ऐशा भक्त श्वर्ग लोक में जाता है इसलिए हर सास्त्र यही कहता कि सच्चे द नहीं मिलता वैश नरक में ही बटकता रहता है भगवत गीता में भगवान स्रकष्ण ने स्वयम कहा था कि जो मनुष्य सच्चे हर्दय से इश्वर को पुकारता है तो उसका नाता उस सक्ति से जोड़ जाता है जिसे आपने सच्चे हर्दय से पुकारा था इसलिए भगव भगवान के सामने घंटों पूजा पाठ करते हैं तता रोते हैं फिर भी भगवान उनकी कभी नहीं सुनता दरसल जब आप सच्चे मन से इश्वर को पुकारते ही नहीं है तो भला वो आपकी पुकार कैसे सुनेंगे दोस्तों ये तो थी वो बाते जो भक्त और भगवान क की बीच की है अब जान लेते हैं नवरात्री के दरान क्या नहीं खाना चाहिए और क्या नहीं पीना चाहिए कौन सफल खाने से ब्रत संपूर और सफल हो जाता है दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस बेल आइकन को दबाना ना भोले तो आए माता शंतोसी का बार कहा जाता है माता शंतोसी खटी चीज को खाने वाले बेक्तिव से हमेशा क्रोधित रहती है नराज रहती है क्योंकि नवरात्री में माता शंतोसी जागरत अवस्था में होती है माता शंतोसी की सकती नवरात्र में कई करोर गुना बढ़ जाती है नवर देती हैं नीबू नहीं खाना चाहिए वैसे तो नवरात्री के ब्रत में नीबू खा लेना चाहिए पर अगर शुक्रवार हो तो माता शंतोसी के क्रोध से बचने कले नीबू नहीं खाना चाहिए इस दिन नीबू का त्याग करना चाहिए दोस्तों पानी पूरी क्यों नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इसमें लैसुन प्याज होता है और खाना यह निकला कि जो होता है वो तामसीक होता है तो नहीं खाना यह जाता है जो ब्रत होते हैं ब्रत भंग भी हो शकता है तो पाप लगता है ध्यान पुर्बक, अगर आप शुक्रवार को खटी चीजे नहीं खाते तो माता संतोसी आपको धन धान से माला माल कर देती है, आपके घर में अपना वास बना लेती है, बस शुक्रवार के दिन, नवरात्र के दिनों में इस बीच आप इसे त्याग करना चाहिए, पालन करना चाहिए, नवरात्रों में लेसुन प्याज और खटी चीजों का प्रहेज करें, चाहे आप ब्रत नहीं भी रख रहे हैं, फिर भी आपको नवरात्रे के दिवों में लेसुन प्याज से बनी चीजे नहीं खानी चाहिए, लेकिन याद रहे पानी पूरी आप खा सकते हैं वो भी जब नवरात्र समापत हो जाए दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें आपका एक लाइक माता राणी के लिए अत्परी है माता राणी को अच्छा लगेगा इसलिए मा के लिए एक लाइक दो बनता है माता राणी को न करना नहीं चाहिए दोस्तों नवरात्र के दिन शेव जरूर खाना चाहिए सास्त्रों में बताया जाते कि भगवान के भोग में शेव आद जरूर अर्पित किया जाता है अगर आपका ब्रत है तो आपको शेव जरूर खाना चाहिए केला, पपीता, तरबूजा, मीठे, फल, अंगूर बगरा खालेने चाहिए, लाल वाला अंगूर खालेने चाहिए, हरा वाला अंगूर, साथी अनार खालेना चाहिए, और आप सीता फल भी खालें, इन फलों के ब्रत धारी को शक्ति मिलती है खाने से, और ब्रत शंपूर हो जाता है, सास्त्रों में बताया जाता है कि नवरातरी के दुनों में शीता फल जरूर खाना चाहिए, लेकिन आपको नास पाती नहीं खाना चाहिए, फलों में नवरातरी के दुनों में आप नास पाती का त्याक कर दें, इसे ना खाएं, ये नास करने वाला होता है, आपक फल होता है क्योंकि इसे माता सुईता का आशिरवाद मिला होता है माना जाता है भगवान राम के बनवाश के दरान माता सुईता ने यही फल खाया था नवरात्री के दरान इसे जो भी खाता है उसे दुखों को सामना नहीं करना पड़ता आशिरवात देती है, दोस्तों नवरात्री में तेल की तली हुई हरी मिर्च भी आप ना खाएं, साथी कई मात्रा में ये परेशानी का कारण बनती है, तीखी होती है, इसले ना खाएं, इस बात का ध्यान रखें, दिखते हो सकती है, पेटे, से संबन्नित चीजें यानि की परेशानी आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि इस समय ब्रत का जो पालन होता है, वो करना चाहिए, हलका खाना आपको खाना चाहिए, भर पेट खाना नहीं खाना चाहिए, इसे हमारे सरीर में उर्जा की भरपूर मात्रा मिलती है, अगर आप यानि की थोड़ा- कर तो होते हैं, जो हमारी हड्यों को मजब hearings बनाते हैं, तथा नौरात्री में बैगन नहीं खाना चाहिए, पत्तेदार सब्जे, या फिर आप जैसे कि कुमरा भी नहीं खाना चाहिए, नौरात्रे में आप बैगन है, लैसुन है, प्याज है, ताinylसिक चीजों का यानि की खा सकते हैं दोस्तों नौरात्री में ब्रत धारी को डबबंद लसी डबबंद जूस नहीं पीना चाहिए उसमें कई केमिकल मिले होते हैं जिसके कारण आपका ब्रत तोट सकता है जब भी आप फलों का पूरा जूस पिए तो याद रखें कि उसमें नमक ना डालें नहीं तो ब्रत तूट जाएगा शाथी साथ जूस के बर्फ भी जूस में डालकर नहीं पीना चाहिए फलों का साधा जूस पीने से ब्रत सफाल होता है दोस्तों नौरात्री के दोरान सिघारे का आटा या कुट्टू का आटा खाने से पहले यह देख ले कि आटा पुराना नहीं हो चाहिए क्योंकि पुराने आटे में कीरे मकोडे पर जाते हैं जिसके कारण आपका बरत तूर सकता है क्योंकि यह छोटे मोटे कीरे मकोडे हमें दिखाई नहीं देते और आपके मुह तक पहुंच जाते हैं ऐशा खाना खाना मतलब कीरे मकोडे खाने का बराबर माना गया ह दोस्तों नौरात्री के दरान आप शाम के समय खाने में दही ले सकते हैं, आलू बगारा खा सकते हैं, आलू के चिप्स खा सकते हैं, शाबुदानी के टिकिया बना कर खिचरी खा सकते हैं, शाबुदानी के खिचरी बना ले, आलू के पापर भी खा सकते हैं, नौरात्री के धियान रखें, ब्रत धारी को पेट बर खाना नहीं खाना चाहिए, नहीं तो ब्रत रखने का कोई फाइदा नहीं होता, थोड़ा थोड़ा कार के खा शकते हैं, नवरात्री के दरन आप आद सक्ति माध उर्गा को यानि की प्रसंद करने के लिए उनकी सबसे प्रीचीजे ज अरपित करें, जैसे कि फलों में अनार का फल है, शेव बगरा अरपित करें, लाल वला अंगूर, और इसका ही प्रसाद के रूप में शेवन भी कर लें, दोश्तों नवरात्री के समय में आप को भी तामसिक चेज के सेवन ना करें, लहशन, प्याज या, आप पत्तेदार लगोबी और कुमरा और बैगन वगरा विल्कुल ना खाएं, इस रीच का ध्यान रखेगा, नई तो ब्रत तूट जाता है, मातारानी क्रोधित हो जाती है, आपको खीर बगरा भी बना के खालें, दोध की खीर बना लें, शाबुदानी की खीर बना के खालें, किचड़ी अगरा भी खा सकते हैं, शाथि आप यानि की जो हमने फल बताया है, इन फलों का भी सेवन, आप नवरातरी के दरान करेंगे, तो मातारानी बहुत ही प्रसन होती हैं, शाथि साथ दोस्तों, जो भी मिठे पकबान बने हैं, इने भी आप खा सकते हैं, ब्रत धारी को दिन मे एक बार अगर खाना चाहें, तो नियम के उसार एक दिन आप खाना भी यानि एक समय खा सकते हैं, दोस्तों, ये जो नवरातरी का पर्व है, मादुर्गा को शमर्पित होता है, मादुर्गा इसमें प्रसन मुद्रा में रहती हैं, नवरातरी के दरान मातारानी को कुछ अल लग वश्तों उन्हें अरपित किये जाते हैं, और इस दिन भूल कर भी उन्हें यानि की तूटी फुटी यी चीज़ें आप अरपित ना करें, नारिल वगर अक्षे से देख लें, मुर्जाया हुआ फूल भी आप अरपित ना करें, और साफ सफाई का विशेश ध्यान र चाहिए और मातारानी को जो सिंगाल चढ़ेंगे विल्कुल सही होना चाहिए, चटका तूटा-फुटा नहीं होना चाहिए, शाति मातारानी को य थी चाहिए ये भी बताया है तो दोस्तों वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचा दीजेगा लाइक तो बेलकुल इस वीडियो को एक कर ही दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा कमेंट में लिखेगा जै माता रानी आपका स्वागत है हमारे घर में